नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। हमारे हाथ की पांचों उंगलियां शरीर के अलग अलग अंगों से जुड़ी होती हैं। इसका मतलब आपके दर्दनाशक दवाइयाँ खाने के बजाय अगर आप अपने उंगलियों से संबंधित प्रभावी तरीके से उपयोग करेंगे तो आपको अनेक दर्द से और रोगों से मुक्ति मिलेगी। आज मैं आपको शरीर के किसी भी हिस्से के दर्द का आपके सिर्फ हाथ की उंगलियों के मसाज के द्वारा दूर करने की एक आसान और प्रभावी विधि के बारे में बताऊंगा। हमारे हाथ की अलग अलग उंगलियां अलग अलग बीमारियों और भावनाओं से जुड़ी होती हैं। शायद आपको पता ना होगा, हमारे हाथ की उंगलियां चिंता, डर और चिड़चिड़ापन को दूर करने की क्षमता रखते हैं। उंगलियों पर अगर आप धीरे से दबाव डालेंगे और हल्के हाथों से मसाज करेंगे तो शरीर के कई अंगों पर इसका प्रभाव पड़ता है। तो आइए मैं क्रम से बताता हूँ। पहला, अंगूठे का उपयोग। हाथ का अंगूठा, जिसे थंब भी कहते हैं, हमारे फेफड़ों से जुड़ा होता है। अगर आपकी दिल की धड़कन तेज हो रही है या अचानक तेज हो, हो गई है तो आप हल्के हाथों से अपने अंगूठे पर मसाज करिए। आप अपने दोनों अंगूठों को एक एक करके पहले एक हाथ की फिर दूसरे हाथ की हल्के हाथों से मसाज करिए और अंगूठे को हल्का सा खींचिए। इससे आपको कुछ ही मिनट में आराम मिलेगा। दूसरा, इंडेक्स फिंगर या तर्जनी उंगली। ये उंगली आपके शरीर के आंतों से और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक से जुड़ी होती है। अगर आपके पेट में दर्द है या बहुत ज़्यादा गैस की समस्या आ रही है, इंडाइजेशन की तकलीफ़ हो रही है, तो आप अपने इंडेक्स फिंगर या तर्जनी को हल्के हाथों से रगड़िए, उसको मसाज करिए, उसे खींचिए, तो कुछ ही देर में आपको इन समस्याओं से निजात मिल जाएगा। तीसरा, मिडिल फिंगर या आपकी बीच की उंगली। यह उंगली आपके शरीर के सर्कुलेशन सिस्टम से जुड़ी होती है। अगर आपको जी घबरा रहा है या चक्कर आने जैसा लग रहा है तो आप अपने इस उंगली पर हल्के हाथों से मालिश करिए, मसाज करिए, तो आपको कुछ ही मिनटों में आपको तुरंत आराम मिल जाएगा। चौथा, रिंग फिंगर। यह उंगली आपकी मानसिक दशा को बताता है, यह आपके मनोदशा से जुड़ा होता है। अगर किसी कारण आपकी मनोदशा अच्छी नहीं है, अगर आपको थोड़ी शांति चाहिए तो इस उंगली को हल्के हाथों से मसाज करिए, उसे खींचिए, तो आपको कुछ ही देर में इसके बहुत अच्छे नतीजे प्राप्त होंगे और आपका मूड सुधर जाएगा। पांचवा, लिटिल फिंगर या छोटी उंगली। छोटी उंगली का सीधा संबंध हमारी किडनी और सिर से होता है। अगर आपको सिर से संबंधित कोई भी समस्या हो रही है तो इस उंगली को हल्के हाथों से मसाज करिए, दबाइए और उसे हल्का सा खींचिए तो आपका सिर दर्द से आपको राहत मिलेगी। आपको इसके मसाज करने से आपकी किडनी भी मजबूत होती है। तो आप आयुर्वेद के और प्राचीन ऋषि मुनियों द्वारा खोजे गए इन चमत्कारिक नुस्खों का उपयोग करिए और स्वस्थ और सुखी रहिए। धन्यवाद।